अस्सलाम and welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? होपफुली बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। जैसे ही सर्दियाँ आती हैं, सर्दियाँ आते ही दो फ्रूट्स जो हैं वो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं जो कि हम बहुत शौक से खाते हैं, एक एप्पल एंड एक Orange. तो Orange जो है वो जब हम खाते हैं तो छिलका आमतौर पे बाहर फेंक देते हैं, लेकिन अब आपने छिलका बाहर नहीं फेंकना, बल्कि Orange का जो छिलका है उसको हमने सुखाने के बाद इस फॉर्म में लेकर आना है। और इससे मैं आज आपको बताऊंगी कि कैसे आप Orange से जो है ना, छिलके से, orange पील से जो है ना वो पाउडर हम इसका बना के तो यूज़ कर सकते हैं। और एक बहुत ज़बरदस्त सा मास्क भी आपको बताऊंगी orange peel powder से। तो एंड तक आपने वीडियो देखनी है, मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करें। Orange peel powder जो है इसके अंदर बहुत ज़्यादा Vitamin C पाया जाता है। आप ये कह सकते हैं कि जितने भी Vitamin C वाले जितने भी फ्रूट्स हैं उनमें मैक्सिमम सबसे ज़्यादा जो Vitamin C है वो Orange के पील के अंदर पाया जाता है। इसके अलावा इसकी पील के अंदर एक ऑयल होता है जो कि हमारी स्किन को ग्लो देने में, फ्रेश करने में और स्किन के जो है आपकी कह लें कि रिंकल्स को दूर करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो Vitamin C और ऑयल जो Orange के पील के अंदर है वो बहुत ज़्यादा हमारी स्किन के लिए फ़ायदेमंद होता है। Orange पील जो है, peel powder जो है उससे हमारी स्किन को Vitamin C मिलता है, हमारी स्किन में ग्लो आता है, ब्राइटनिंग होती है, वाइटनिंग होती है। इसके साथ साथ हमारी स्किन के जो pores जो है वो पोल्यूशन की वजह से या फिर जो हमारी स्किन में ऑयल आता है उसकी वजह से जो pores बंद हो जाते हैं, क्लॉग हो जाते हैं, तो pores का क्लॉग जो है वो ये दूर करता है और हमारे pores को खोल देता है। इसके अलावा हमारी जो इन्फ्लेमेशन होती है स्किन में उसको दूर करता है। Acne के लिए ये बहुत अच्छा है। इसके साथ साथ oily skin वाले जो लोग हैं उनके लिए भी ये बहुत अच्छा है। इसके अलावा ये हमारी स्किन जो है उसको एजिंग के जो साइंस हैं वो सबसे जो बड़ा एजिंग का साइन है वो रिंकल्स हैं, यानी झुर्रियाँ पड़ना। तो इसके अंदर जो कोलाजन और इलास्टिन होती है तो वो हमारी स्किन की इलास्टिसिटी को बढ़ाता है और उस इलास्टिसिटी के बढ़ने से क्या होता है कि हमारी स्किन के ऊपर झुर्रियाँ नहीं पड़ती। और इसके अंदर जो ऑयल है वो हमारी स्किन को नेचुरल ऑयल देता है, जिसकी वजह से हमारी स्किन जो है वो ड्राई नहीं होती और उसका नेचुरल जो नेचुरल जो ग्लो है वो बरकरार रहता है। तो चलें आज मैं अपनी वीडियो में आपको दिखाऊंगी कि हम देखिए इस तरह से बहुत ज़बरदस्त किस्म का peel powder जो है वो कैसे बना सकते हैं। मैं आज Orange और lemon दोनों का peel powder बना रही हूँ। आप चाहे तो अकेला lemon का भी बना सकते हैं, अकेला Orange का भी peel powder बना सकते हैं या दोनों को मिक्स करके भी बना सकते हैं। अब सबसे पहले आपने Orange जो है उसको छील लेना है और उसके बाद आपने lemon को छील लेना है और इसका बहुत आसानी से छिलका उतर जाता है। अब जो lemon है वो आप उसका जूस इस्तेमाल कर सकते हैं बाद में और Orange को आप खा लें, लेकिन जो इसका छिलके हैं उनको दूर दूर करके फैला दें। आपने डायरेक्ट सनलाइट में यानी डायरेक्ट धूप में नहीं सुखाना, बल्कि इसको छाँव में सुखाना है।
और आप देखेंगे कि कुछ दिन सूखने के बाद ये डिपेंड करता है कि टेम्परेचर क्या है, तो एक दिन में भी सूख सकता है या उससे ज़्यादा भी। तो जब ये बिल्कुल इस तरह से कड़क सूख जाएगा और इसमें बिल्कुल कोई नमी नहीं रहनी चाहिए, कोई इसमें जो है वो सॉफ्टनेस नहीं रहनी चाहिए, बल्कि कड़क जब सूख जाएगा तो इसका मतलब है ये तैयार है। अब इसके बाद आपने देखा कि lemon भी बिल्कुल ड्राई हो चुका है। तो अब इसको मिक्सी में आपने डालना है छोटे छोटे पीसेस करके और मिक्सी में जब आप इसको पीसेंगे तो रुक रुक के पीसना है ताकि ये बहुत गर्म होने से कहीं अपना ऑयल ना छोड़ दें। तो अब आपने इसको जो है वो अच्छे तरीके से जितना भी पॉसिबली बारीक हो सकता है इसको बारीक कर लें और बारीक करने के बाद किसी बारीक छलनी में डाल के इसको छान लें और जो बकाया होगा, मोटा हिस्सा होगा, वो दोबारा फिर आप इसको बारीक पीस के तो इसी तरह छान लें। इससे भी ज़्यादा बारीक पाउडर बना सकते हैं तो आप बना लीजिए। तो इस तरह से ये पाउडर जो है छः महीने से लेके बारह महीने तक ये फ्रेश रह सकता है। इसको फ्रिज में नहीं रखेंगे और इसको एयर टाइट में रखेंगे।
ये देखिए, हमारा बहुत ज़बरदस्त किस्म का Orange peel powder जो है वो तैयार हो चुका है। और अब इस Orange peel powder से मैं बहुत ज़बरदस्त किस्म का एक मास्क आपको बताऊंगी और वो मास्क जो है स्किन को जो है वो ब्राइटनिंग और ग्लो देगा, एक फ्रेश सा लुक देगा। तो चलें चल के मास्क बनाते हैं।
वन टीस्पून ग्राम फ्लोर यानी बेसन, हाफ टी स्पून जौ का आटा यानी oat flour, half teaspoon orange peel powder, one teaspoon lemon juice, rose water for making paste यानी इतना जितना आपको पेस्ट बनाने के लिए चाहिए बस आपने उतना इसको यूज़ करना है। और इसका पेस्ट बना के दो तीन मिनट के लिए आप इसको छोड़ दें ताकि सब चीज़ें अपना असर करें और फेस पे 15 टू 20 मिनट्स के लिए आपने लगाना है।
oily skin वाले जो हैं वो अर्के गुलाब यानी रोज़ वाटर के साथ पेस्ट बनाएंगे और जो ड्राई स्किन वाले हैं वो इसमें अर्के गुलाब के बजाय दही के साथ इसका पेस्ट बना सकते हैं। और इसको आप डेली भी यूज़ करें तो कोई नुकसान नहीं। अब दें मुझे नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।